ओम शांति। आज 2 जुलाई 2023 आज की अव्यक्त मुरली से बाबा हम बच्चों को गुण सिखाते हैं वफादारी का। वफादारी अर्थात ऑनेस्ट रहना अपने आप के साथ और जिनके भी साथ हमारा संबंध है, व्यवहार में आते जिनसे हम जुड़े हुए हैं ना, उनके साथ सच्चा रहना। कभी भी उनको कोई भी प्रकार की हानि या नुकसान नहीं पहुंचे, ये भी ध्यान रखना। जो वफादार होते हैं ना, स्वयं से वो दूसरों के साथ भी वफादारी निभाते हैं। ब्रह्मा बाबा जो हमारे सामने प्रैक्टिकल एग्जाम्पल वफादारी का, साक्षात परमात्मा जब उनके तन में आए, कितने ही प्रकार की उनके सामने चैलेंजेस आई, समस्याएं आई, कितने ही बाधाएं आई, लेकिन शिव बाबा से वो सदा ही वफादार रहे। उन चैलेंजेस को सहज रूप से पार किया अपनी ऑनेस्टी के साथ, कभी भी विचलित नहीं हुए, क्योंकि उनका पूर्ण निश्चय था परमात्मा में। तो चैलेंजेस आएंगी, लेकिन अपने आप से जब ऑनेस्ट रहेंगे तो हमें कभी भी उनमें हलचल नहीं होंगी, समस्याएं आकर के चली जाएंगी। तो ब्रह्मा बाबा ने जैसे अपने आप के साथ, शिव बाबा के साथ सदा ही वफादार रहे, कभी भी न मन में संकल्प आया, न संकल्प में, न बुद्धि में कभी भी कोई भी प्रकार की न बेवफा वाले संकल्प नहीं आए, सदा बाबा से वफादार रहे। वफादार की ये मिसाल ब्रह्मा बाबा थे। तो अगर संकल्प में भी कोई ना वफादारी नहीं है, अगर कोई भी प्रकार की प्रभाव में आते हैं तो उसको वफादारी नहीं कहेंगे। जैसे एक पति और पत्नी का संबंध होता है तो उनका जो एक दूसरे के साथ वफादारी निभाते हैं, स्वप्न में भी संकल्प मात्र भी किसी पराये के लिए संकल्प नहीं आएगा, अगर आया तो उसको वफादारी नहीं कहेंगे। ऐसे ही परमात्मा में भी पूर्ण निश्चय ब्रह्मा बाबा का रहा, पूरी वफादारी उन्होंने निभाई। मेरा तो एक बाबा दूसरा न कोई, किसी में भी एक संकल्प मात्र भी बाबा का कभी भी नहीं, नहीं चला किसी के लिए, कभी किसी पर आकर्षित नहीं हुए। अगर मन से भी किसी पर आकर्षित होते हैं, किसी देह पर, देहधारी पर, देह के संबंधियों पर, किसी पदार्थ पर, किसी व्यक्ति पर आकर्षित होते हैं तो उसको वफादारी नहीं कहेंगे। बाबा ने आज बहुत स्पष्ट रूप से कहा, कि अगर किसी के गुण पर, किसी की विशेषता के ऊपर भी आकर्षण हो जाता है, किसी की अच्छाई के अंदर भी आकर्षण होता है, तो वो आकर्षण खंडित हो गया, वो पक्का वफादार नहीं कहा जाएगा। पदार्थ में भी अगर बुद्धि जाती है तो वो वफादारी नहीं है, वो खंडित स्थिति हो गई। और इसीलिए बाबा ने बच्चों को आज कहा कि किसी के ऊपर भी हमें आकर्षण में नहीं आना, एक बाबा दूसरा न कोई, अगर ये मन की स्थिति है वही सच्ची वफादारी है। तो ऐसी वफादारी बाबा से निभाएंगे तब हम बहुत ही शक्तिशाली बन जाएंगे। तो आज चेक करें, जब बाबा की याद में बैठते हैं तो कोई और तरफ बुद्धि तो नहीं जाती है। बाबा को पूरी वफादारी से याद करते हैं, संकल्प भी कहीं और न जाए, ऐसी पक्की मजबूत अवस्था बनाएं। आज के दिवस की यही शुभकामना। ओम शांति।